तो अगर आप लोग को किसी निजी कारण की वजह से अपना CSC का जिसमें आप अकाउंट नंबर जो आप ऐड किए हैं उसे अगर बंद करना पड़े तो आप क्या कीजिएगा, आपको दूसरा अकाउंट उसमें ऐड करना ही होगा CSC अकाउंट में। जबकि आप CSC अकाउंट जब आप ऐड कीजिएगा तो उसमें कैंसिल चेक मांगा जाता है। जब आप जाइएगा साइड पे तो आपको वहाँ पे आगे पता चल जाएगा। तो आपके पास अगर कैंसिल चेक नहीं है, चेक यूज नहीं करते तो आप क्या अपलोड कीजिएगा वहाँ पे। तो चलिए इसके लिए हमें चलना पड़ेगा अपने लैपटॉप के स्क्रीन पे। आप लोग को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा बिना कैंसिल चेक का आपको क्या अपलोड करना है और आपका बैंक डिटेल्स जो है वो अपडेट हो जाएगा। इसके लिए आपको इस चैनल को करना होगा सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल आइकन को भी करना होगा प्रेस। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को कर दीजिएगा एक वीडियो को लाइक या प्यारा सा comment जरूर कीजिएगा। चलिए चलते हैं अपने लैपटॉप के स्क्रीन पे। तो गाइस अभी हम आ चुके हैं अपना लैपटॉप का स्क्रीन पे और यहाँ से हम सबसे पहले जो डिजिटल सेवा पोर्टल है उसे हम ओपन करते हैं। आपका नेट कनेक्ट होना चाहिए, आप ध्यान में रखिएगा। और सबसे पहले हम क्रोम ब्राउज़र पे आ चुके हैं और यहाँ से हम अपना जो डिजिटल सेवा पोर्टल है वो हम यहाँ से कनेक्ट कर लेते हैं। आप डिजिटल सेवा पोर्टल आते हो फिर जहाँ से आप रजिस्ट्रेशन किए थे आप वहाँ से भी आप कर सकते हैं। हमने डिजिटल सेवा पोर्टल ओपन कर लिया, यहाँ से हम लॉगिन कर लेते हैं। आप भी लॉगिन कर लीजिएगा और स्टेप बाय स्टेप आज हम आप लोग को बताएंगे कि कैसे आपको अपडेट करना है। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा तभी आपको समझ में आएगा। जब आप डिजिटल सेवा पोर्टल को ओपन करते हैं तो कुछ आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाता है डैशबोर्ड। तो यहाँ पे आप जब नीचे आइएगा तो यहाँ पे आपको अकाउंट में आपको माई प्रोफाइल का एक आइकन आप लोग को मेनू आप लोग को देखने को मिल जाएगा, जिस पे आपको करना है क्लिक। जब आप क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाता है, ठीक है। तो आप यहाँ से देखिए अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन भी आप यहाँ से कुछ चेंज कर सकते हैं, बैंक डिटेल चेंज कर सकते हैं, जो पैन कार्ड का नंबर है, जीएसटी नंबर है, वो भी आप चेंज कर सकते हैं। और यहाँ काफ़ी सारा ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है जो यहाँ पे आप देख रहे हैं, ठीक है। तो सबसे हमको तो यहाँ पे बैंक डिटेल्स को ही चेंज करना है, तो हम बैंक डिटेल्स में हम क्लिक करेंगे। जब हम बैंक डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो आपका जो भी अकाउंट लिंक रहेगा, जो भी पहले से लिंक रहेगा वो यहाँ पे शो कर देगा, ठीक है। यहाँ कौन सा बैंक है, अकाउंट होल्डर कौन है, उसका अकाउंट नंबर, अकाउंट का टाइप क्या है, आईएफएससी कोड वगैरह उसका क्या है, टोटल चीज़ यहाँ से वो शो कर देगा। जब इतना शो करने के बाद यहाँ पे देखिए क्लिक here का आपको एक आइकन देखने को मिल रहा होगा, आपको क्लिक here पे आपको करना है क्लिक। जब आप क्लिक here पर कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाता है ओपन होके, ठीक है। तो आपके सामने एक मंत्रा का डिवाइस जो है, या तो फिर किसी भी कंपनी का हो, मोर्फो हो, तो फिंगरप्रिंट आपको लगा लेना है। जब आप फिंगरप्रिंट लगाइएगा, क्योंकि आपको थंब लगा के इसे स्कैन करना पड़ता है, तभी आपका ये ओपन होगा। चलिए हम इसे हम लगा लेते हैं। फिंगरप्रिंट हमने यहाँ पे लगा लिया है, यहाँ पे हमारा रेडी हो चुका है। अब हम यहाँ पे अपना CSC ID डालते हैं।
CSC ID हमने यहाँ पे डाल दिया। यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा होगा, एक फिंगरप्रिंट दूसरा आइरिस। तो हमारे पास ज़्यादातर CSC वालों के पास फिंगरप्रिंट अवेलेबल होता ही होता है, तो हम फिंगरप्रिंट ही क्लिक करेंगे। फिंगरप्रिंट क्लिक करने के बाद जो कैप्चर है, कैप्चर को यहाँ पे हम कर देते हैं फिल, और फिल करने के बाद टर्म एंड कंडीशन जो है आप इसे आप पढ़ सकते हैं, रीड करना चाहते हैं तो, और इसे आप टिक आउट करके अब यहाँ से सबमिट पे आप कर देना है क्लिक। जब आप सबमिट पर कीजिएगा तो कुछ प्लीज वेट का ऑप्शन इस तरह से आइकन आप लोग को सामने देखने को आएगा और कुछ समय का वेट करना होता है यहाँ पे। अगर आपका नेटवर्क के हिसाब से जिस तरह से नेट आपका चलेगा उस तरह से यहाँ पे आपको वेट करना होगा। जब तक ये घूम रहा है तब तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी आप प्रेस कर लीजिए नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए, ठीक है। जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो सबसे पहले यहाँ ऊपर वाले आइकन पर आपको आई है जो है इस पर आपको करना है क्लिक। जब आप क्लिक कीजिएगा यहाँ फिंगरप्रिंट ऑलरेडी यहाँ पे क्लिक रहेगा, तो नहीं रहेगा तो आप क्लिक यहाँ पे कर सकते हैं। स्टार्ट कैप्चर आपको इस पर कर देना है क्लिक। जब आप स्टार्ट कैप्चर पर कीजिएगा क्लिक तो आपका जो रहेगा फिंगरप्रिंट उस पर आपका लाइट आ जाएगा। आप अपना फिंग थंब लगा के इसे आप कैप्चर कर लीजिएगा, ठीक है। जब ये कैप्चर हो जाएगा उसके बाद ये आपको आगे की ओर ले जाएगा। देखिए जब कैप्चर हो गया, यहाँ पे अभी हमारा एक्टिव है, ये जब यहाँ पे ये हरा कलर में दिख रहा है एक्टिव है, यानी कि हमारा इसमें भी जो भी अपडेट हमने पहले किए हैं या सब क्लियर है। आप यहाँ से सर्टिफिकेट भी आप डाउनलोड कर सकते हैं अपना, और आई कार्ड भी आप डाउनलोड कर सकते हैं अपना CSC सेंटर का, ठीक है। यहाँ पे पूरा आपका नाम और CSC ID, mail ID वगैरह, टैक्स सर्टिफिकेट का जो भी नंबर है वो टोटल चीज़ यहाँ पे शो करेगा। तो यहाँ पे देखिए प्रोफाइल और केवाईसी अपडेट, तो आपको केवाईसी अपडेट पे आपको करना है क्लिक। जब आप केवाईसी अपडेट पे कर देते हैं क्लिक, तो क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है, ठीक है। स्क्रॉल डाउन जब आप कीजिएगा तो आप जो भी अपडेट आप करते हैं, ठीक है, वो साठ दिन में आप एक ही बार कर सकते हैं। यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, पूरा पूरा पढ़ेंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा होगा। साठ दिन में आप एक ही बार अपडेट कर सकते हैं। तो हमको करना है यहाँ बैंकिंग में हमको चेंज करना है, तो बैंक डिटेल्स जो है, बैंकिंग डिटेल्स, इस पर हमको करना है क्लिक। जब बैंक डिटेल्स पर हम करते हैं क्लिक तो बैंक डिटेल्स का जो भी है प्रोसेस यहाँ पे खुल के ओपन हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे खुल ओपन होने के बाद यहाँ से आपका बैंक डिटेल्स पूरा यहाँ पे फिल करना होता है। तो अभी हमने एक दिन के पहले ही खुद से हमने पहले ट्राई किया है, उसके बाद हमने वीडियो बना रहा है। जबकि यहाँ पे देख लीजिए हमारा, जब हम उस पर क्लिक किया update banking and PAN details, तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि तीस दिन के बाद ही आप कुछ कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारा नाम और हमारा जो किसको का जो सेंटर है CSC सेंटर, वो हमारा नाम दे दे रहा है। लेकिन आपके सामने कुछ वहाँ पे अकाउंट नंबर मांगा जाएगा और आईएफएससी कोड मांगा जाएगा और एक कैंसिल चेक का भी ऑप्शन अपलोड करने का देगा। तो जो आप कैंसिल चेक आप अपलोड कीजिएगा, वहाँ कैंसिल चेक आपको अपलोड नहीं करना है, आपको बैंक का पासबुक अपलोड करना है। जैसे हमने एक पासबुक हमने इस तरह से स्कैन करके ले लिया था और इस तरह से हमने अपलोड कर दिया था, ठीक है। आप देख लें, अगर आप स्कैन कीजिएगा इसको तो 75 DPI में स्कैन कीजिएगा ताकि आपका ये 100 KB के अंदर रहे। 100 KB के अंदर है हमारा। अब यहाँ इसका प्रॉपर्टी भी हम आपको दिखा देते हैं, इसका साइज देखिए हमारे छिहत्तर के बी में है, तो आप 75 DPI में आप स्कैन कीजिएगा और इसे आप अपलोड कर दीजिएगा। अपलोड करने के बाद ये आपसे लगभग ये समय 24 घंटा का रहता है, 24 घंटा के अंदर आपका बैंक डिटेल्स चेंज हो जाता है। तो आज हम आप लोग को बता दिए हैं कि बिना कैंसिल चेक का पासबुक के जरिए से भी हो सकता है आसानी से बैंक डिटेल CSC में चेंज। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।